Hello guys, welcome to my channel Learn Easy English Language.
Hello guys, मैं आपका दोस्त मोहम्मद Abuzer. आज हम rainbow class seven lesson number ten Chandra Shekar Azad को पढ़ेंगे। पहले इसका ट्रांसलेशन देखेंगे, उसके बाद इसका क्वेश्चन आंसर देखेंगे। Chandra Shekar Azad पॉपुलरली प्रसिद्ध रूप से नोन जाने जाते हैं एज आज़ाद, आज़ाद के रूप में उन्हें जाना जाता है। उनका पूरा नाम Chandra Shekar Azad है, लेकिन हम उन्हें आज़ाद के नाम से जानते हैं, उस नाम से वो प्रसिद्ध हैं। वाज थे one of the most fearless, एक बहुत ही ज़्यादा निडर एंड ग्रेटेस्ट महान फ्रीडम फाइटर्स स्वतंत्रता सेनानी ऑफ इंडिया हिंदुस्तान के, हिंदुस्तान के एक बहुत ही निडर और बहुत ही अजीम, बहुत ही महान स्वतंत्रता सेनानी थे। ही वो सन ऑफ लड़के थे पंडित सीताराम तिवारी, पंडित सीताराम तिवारी के लड़के थे एंड जगरानी देवी और जगरानी देवी, जगरानी देवी इनकी माता थी और पंडित सीताराम इनके पिता थे। वाज बॉर्न पैदा हुए ऑन ट्वेंटी थर्ड जुलाई, तेईस जुलाई नाइनटीन हंड्रेड सिक्स, उन्नीस सौ छः को पैदा हुए। In village Bhavra in Jhabua district of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh के झाबुआ ज़िले और जो उनका गांव था वो क्या था, भवरा, ठीक है, वहाँ वो पैदा हुए। ही रिसीव्ड उन्होंने ग्रहण किया his early education अपनी शुरुआती तालीम इन भवरा, अपने गांव में ही उन्होंने शुरुआती जो एजुकेशन थी, उनकी तालीम थी, वहाँ से उन्होंने हासिल की। फॉर एजुकेशन पढ़ाई के लिए he went to the Sanskrit Pathshala at Varanasi, वो कहाँ चले गए, वाराणसी संस्कृत पाठशाला में पढ़ाई के लिए। He was a great worshipper of Lord Hanuman, Lord यानी भगवान हनुमान, भगवान हनुमान के वो क्या थे, बहुत बड़े वर्शिपर, पूजा करने वाले, या जिसको हम कह सकते हैं बहुत बड़े भक्त थे, ठीक है। वंस एक मर्तबा ही डिस्गाइज्ड हिमसेल्फ, उन्होंने अपने आप का खुद का क्या भेष को बदल लिया। किसकी शक्ल में बदला, एज अ प्रीस्ट, एक पुजारी की शक्ल में अपने आप को बदल लिया। इन हनुमान टेम्पल, हनुमान मंदिर में, टू स्केप बचने के लिए, from the clutches of British police, British जो पुलिस थी उसके चंगुल से बचने के लिए उन्होंने अपने आप को एक पुजारी की शक्ल में तब्दील कर लिया, ठीक है।
Young Chandrashekhar was attracted, जवान चंद्रशेखर वाज अट्रैक्टेड प्रभावित हुए, by the non violent अहिंसा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट असहयोग आंदोलन ऑफ 1920 एंड 21 उन्नीस सौ बीस और इक्कीस के जो आंदोलन थे नॉन वायलेंट यानी अहिंसा, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट असहयोग आंदोलन, under the leadership of Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi की जो लीडरशिप में ये दो चलाई गई थी आंदोलन, उससे क्या बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गए थे।
ही ज्वाइंड, वो शामिल हो गए, जुड़ गए, द मूवमेंट, उस मूवमेंट में जो दोनों मूवमेंट था उसमें वो शामिल हो गए। एंड वाज अरेस्टेड, और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। एंड प्रोड्यूस्ड, और उन्हें पेश किया गया बिफोर द मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट के सामने। He gave his name as Azad, उन्होंने अपना नाम बताया, क्या बताया? एज आज़ाद, यानी मेरा नाम क्या है? आज़ाद, यानी फ्री। His father's name, अपने पिता का नाम उन्होंने बताया एज स्वतंत्र, यानी फ्रीडम, आज़ादी, अपने पिता का नाम आज़ादी बताया, ठीक है। एंड his residence, और अपना पता यानी उनका घर कहाँ है, एज प्रिजन, जेल बताया, ठीक है। घर कहाँ है? जेल है। पिता का नाम आज़ादी है और खुद का नाम आज़ाद यानी फ्री हूँ, ठीक है। दिस प्रोवोक, इस चीज़ ने उसे उकसा दिया, भड़का दिया। प्रोवोक के माने भड़काना किसी को, ठीक है। ये जो बातें थी उसको क्या भड़का दी। द मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट को, हु सेंटेंस, जिसने सज़ा दी, सेंटेंस्ड के माने सज़ा देना, हिम आज़ाद को यानी Chandra Shekar Azad को उसने सज़ा दी। क्या दी? टू फिफ्टीन लैशेज, पंद्रह कोड़ों की। फ्रॉम दिन, तब से, on he was known as Azad, तब से उन्हें आज़ाद के नाम से जाना जाने लगा, ठीक है। आज़ाद्स पैट्रियटिज्म, आज़ाद की देशभक्ति, एंड करेज, साहस, इंस्पायर्ड, प्रेरित की, अदर्स, बहुत लोगों को, टू ज्वाइन, शामिल होने के लिए, द फ्रीडम स्ट्रगल, आज़ादी के संघर्ष में। आज़ादी के संघर्ष में जो आज़ाद की हिम्मत थी, देशभक्ति थी, उससे बहुत से लोग प्रभावित होकर शामिल हो गए। Chandrashekhar was the mentor, Chandrashekhar क्या थे? मेंटर यानी गुरु थे, ऑफ भगत सिंह, किसके? भगत सिंह के गुरु थे यानी सलाहकार थे। हु वाज, जो थे, also a great freedom fighter, जो जो क्या एक बहुत ही महान स्वतंत्रता सेनानी थे। Chandra Shekar Azad भी थे और भगत सिंह दोनों थे। Both Chandrashekhar and Bhagat Singh actively participated in revolutionary activities. Chandra Shekar Azad और भगत सिंह बोथ दोनों एक्टिवली पार्टिसिपेट, सक्रियता से उन्होंने हिस्सा लिया था किसमें? इन रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़, क्रांतिकारी गतिविधियों में उन्होंने दोनों दोनों ने बहुत ही सक्रियता से हिस्सा लिया था। ही वाज डीपली डिस्टर्ब्ड, वो बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। किस वजह से? बाय द जलियांवाला बाग मैसेकर, जो जलियांवाला नरसंहार यानी हत्याकांड जो हुआ तो उससे बहुत ही ज़्यादा परेशान थे।
इन अमृतसर, कहाँ पर हुआ था ये? अमृतसर में। इन नाइनटीन नाइनटीन, उन्नीस सौ उन्नीस में ये कांड हुआ था। He was played a key role, उन्होंने बहुत ही मुख्य भूमिका निभाई। In the Kakori case, Kakori case में उन्होंने बहुत ही बड़ी भूमिका निभाई थी। Chandrashekhar was a terror, Chandrashekhar एक आतंक थे, एक खौफ था। किसके लिए? For the for the British police, British police के लिए बहुत बड़े आतंक थे, ठीक है, क्योंकि लोग उनसे बहुत डरते थे।
He was on their hit list and the British police badly wanted to capture him dead or alive. He was on their hit list, वो उनके निशाने पर थे, जो लिस्ट थी सबसे ऊपर इन्हीं का नंबर था, ठीक है। एंड द ब्रिटिश पुलिस, और अंग्रेज़ों की जो पुलिस थी, बैडली बुरी तरह से वांटेड टू कैप्चर हिम, इन्हें पकड़ना चाहती थी, डेड और अलाइव, जिंदा या मुर्दा। ऑन ट्वेंटी सेवन फरवरी नाइनटीन थर्टी फर्स्ट, सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को Chandra Shekar Azad was at Alfred Park in Allahabad. Chandra Shekar Azad Alfred Park Allahabad में वो थे, ठीक है।
ही वॉज बिट्रेड, उन्हें धोखा दिया गया, बाय एन इन्फॉर्मर, किसके द्वारा? मुखबिर के द्वारा, टू द ब्रिटिश पुलिस, उसने ब्रिटिश पुलिस को उसने इन्फॉर्म कर दिया। The police surrounded the park, police ने पार्क को घेर लिया, एंड ऑर्डर्ड, और उन्होंने हुक्म दिया, Chandra Shekar Azad टू सरेंडर, कि वो चंद्रशेखर उसको अपने आप को सरेंडर कर दे, ठीक है, समर्पण कर दे।
आज़ाद फॉट ब्रेवली, Chandra Shekar Azad बहादुरी से लड़े, एंड किल्ड, और उन्होंने मारा, द पुलिसमैन, कई आदमी, कई पुलिस वालों को उन्होंने मार दिया। फाइनली, आखिरकार, फाइंडिंग हिमसेल्फ, खुद को पाकर, सराउंडेड, घिरा हुआ, बाय द पुलिस, पुलिस के द्वारा, जब पुलिस के द्वारा उन्हें घेर लिया गया चारों तरफ से, आखिरकार ही शॉट हिमसेल्फ, उन्होंने खुद को गोली मार दी। दस, इस तरह ही केप्ट हिज प्लेज, उन्होंने अपनी जो उनकी प्रतिज्ञा थी, जो उनका संकल्प था, उसे रखा, of not being caught alive, जिंदा ना पकड़े जाने का। उनकी एक प्रतिज्ञा थी कि वो ज़िंदा नहीं पकड़े जाएंगे, ठीक है, ये उनका संकल्प था। ही यूज टू रिसाइट, वो पढ़ा करते थे, हिज फेवरेट हिंदी कपलेट, अपना जो उनका फेवरेट, उनका जो बहुत ही प्यारा कपलेट था, दोहा था, उसको पढ़ा करते थे। क्या था वो दोहा?
दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे, आज़ाद ही रहे हैं आज़ाद ही रहेंगे। चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन आंसर।